Hello everyone, welcome back to channel Dinesh sir live study. इस वीडियो में बात करेंगे बोर्ड exam के लिए जो maths science and arts students के लिए होता है 80 मार्क का पेपर, उसमें जो 15 चैप्टर दिए हैं महाराष्ट्र बोर्ड ने, उन चैप्टर्स का वेटेज क्या है, किस तरह से हम पढ़ाई कर सकते हैं, क्या हम किसी चैप्टर को ऑप्शन में छोड़ सकते हैं, जो बोर्ड exam का पेपर पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग हम कैसे तैयारी करें। तो आओ चलो बताता हूं इस वीडियो में कि जो पूरे के पूरे 15 चैप्टर है उसका पेपर का जो वेटेज होता है पेपर के अंदर उनका वो कैसे होता है। तो बच्चों आपके सामने दिख रहा है यहाँ पर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के जो 15 चैप्टर हैं साइंस एंड आर्ट्स वाले बच्चों के, वो इस तरह से है। मैथ्स वन के अंदर टोटल सात चैप्टर्स हैं। Chapter number one, two, three, four, five, six, seven, logic, matrices, trigo, pair of straight line, vectors, line plane और लीनियर प्रोग्रामिंग। ये मैथ्स वन के चैप्टर होते हैं जो आपको पता है। यहां पर आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है जो लॉजिक है वो आठ मार्क का वेटेज रखता है विथ ऑप्शंस। विथ ऑप्शन क्यों बता रहे हैं, क्योंकि <clears throat> आपका जो पेपर है वो 80 मार्क का होता है, बट जो उसमें क्वेश्चन है टोटल 98 मार्क्स के पूछे जाते हैं। ठीक है, कैसे वो मैं आपको बताऊंगा। जो मैथमेटिकल लॉजिक है ऑप्शन के साथ आठ मार्क का इसका वेटेज होता है, मैट्राइसेस सिक्स मार्क्स का वेटेज होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जो है दस मार्क का वेटेज है सबसे ज्यादा। बहुत सारे बच्चे ट्रिगो से डरते, डरना नहीं है। देखो मैथ्स वन में मैट्राइसेस पे बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हो बट ट्रिग्नोमेट्री को ऑप्शन में छोड़ रहे हो तो मतलब नहीं है यार, डबल वेटेज है दस, समझ रहे हो। ट्रिगो को अच्छे से करना है, छोटा चैप्टर है, बढ़िया दस मार्क का है। पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन भी छह मार्क का है, यहाँ मैट्राइसेस और पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन छह मार्क है, जबकि लॉजिक सस्ता चैप्टर है, आठ मार्क अच्छे ज्यादा मार्क्स हैं, इजी चैप्टर है। ट्रिगो दस मार्क का है, याद रखना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट वेक्टर्स, बच्चे बोलते हैं वेक्टर्स को लाइन प्लेन को ऑप्शन में छोड़ दो। भाई मेरे वेक्टर्स बारह मार्क का चैप्टर होता है, लाइन एंड प्लेन जो है दस मार्क का चैप्टर है। इतने महंगे चैप्टर जो है, इतने ज्यादा मार्क्स कैरी करने वाले हैं, उनको ऑप्शन में छोड़ के जाओगे तो बहुत सारे क्वेश्चन आपको स्किप करने पड़ेंगे। और ये बहुत ईजी चैप्टर अगर आप पढ़ते हो, है ना, हमारे जो वन शॉट लेक्चर्स आप यूट्यूब पर देखते हो या मेरी किसी बैचेस में आप पढ़ रहे हो या कहीं पर भी ऑफलाइन ट्यूशन कोचिंग कर रहे हो या यूट्यूब के फ्री लेक्चर सीरीज देख रहे हो, तो आप इस चैप्टर को एक बार गो थ्रू करो। जैसे आप सीखने की कोशिश करोगे, ओके, हो सकता है कि आपको क्लासेस में या वहाँ नहीं समझ में आ रहा है, तो भाई मेरे लेक्चर यूट्यूब पर ऑलरेडी है, आप सर्च करो चैप्टर का नाम और DINESH SIR पहले लेक्चर से देखो, गारंटी है समझ में आएगा, छोड़ो मत उसको, करके जाओ, बाद में पछताना ना पड़े। तो यहाँ पर देखोगे कि लाइन प्लेन दस मार्क, वेक्टर बारह मार्क और जो एलपीपी चार मार्क्स है। लीनियर प्रोग्रामिंग देखो एक ही क्वेश्चन आता है चार मार्क का एक क्वेश्चन, कभी कभी ऐसा हुआ है दो मार्क के दो क्वेश्चन है तो चार मार्क का एक क्वेश्चन यहाँ से फिक्स होता है। तो ये हो गए मैथ्स वन के जो पूरा पेपर जो है उसका वेटेज मैंने आपको बताया।
अब ये क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि चैप्टर के महत्व को समझो, सारे चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंस वाले हैं, जिन चैप्टर का ज़्यादा वेटेज है उनको छोड़ के मत जाओ। अब हम मैथ्स टू की बात करते हैं। यहाँ से देखो चैप्टर नंबर एट से फिफ्टीन, टोटल पंद्रह चैप्टर है। एक्चुअल में ये मैथ्स टू का चैप्टर नंबर वन है डिफरेंशिएशन, उसको हम आठवां चैप्टर पकड़ रहे हैं। तो यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि जो डिफरेंशिएशन चैप्टर है, ओके, टोटल ये नाइन यहाँ पर मार्क्स का वेटेज है। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव भी नाइन मार्क्स का वेटेज है। इंडेफिनेट इंटीग्रेशन टेन मार्क्स है, यानी इंटीग्रेशन छोड़ने की बात करते हो ना, सबसे ज्यादा उसी को मार्क्स है। अगर आपने इंटीग्रेशन कर लिया तो आपका डेफिनेट इंटीग्रेशन छह mark, application of definite integration चार मार्क, टोटल बीस मार्क होता है। यानी इंटीग्रेशन छोड़ने का मतलब है कि आप बीस मार्क को सीधा हाथों से ऐसे छोड़ रहे हो, बीस मार्क के क्वेश्चन। डिफरेंशियल इक्वेशन जो है आठ मार्क का है, ओके, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन पांच मार्क, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पांच मार्क, टोटल कितने हो गए जो 112 मार्क्स। दस सत्तर मार्क का पेपर होगा तो अप्रॉक्स 98 के लगभग मार्क्स होते हैं, और ये 80 मार्क का पेपर है, 112 के करीब यहाँ पर जो ऑप्शन के साथ मार्क्स है। अब पेपर क्या सर 112 मार्क का होगा? हाँ, 112 मार्क के क्वेश्चन होंगे जिसमें आपको 80 मार्क का कंपलसरी होगा। कैसे, ये कैसे हुआ? तो बच्चों आपको बता दूं, <clears throat> यहाँ पर जैसे हम सेक्शन ए की बात करते हैं, सेक्शन ए के अंदर दो टाइप के क्वेश्चन होंगे, एमसीक्यू और वेरी शॉर्ट आंसर। एमसीक्यू जो होंगे आठ एमसीक्यू दो मार्क के सोलह मार्क्स हो गए। ओके, वेरी शॉर्ट आंसर जो है चार क्वेश्चन होंगे वन मार्क के, फोर मार्क हो गए। तो आपको यहाँ पर मिला कि भाई बीस मार्क सेक्शन ए से मिल गए। अब सेक्शन बी की बात करेंगे। सेक्शन बी, सेक्शन बी में क्या होता है बच्चों की जो शॉर्ट आंसर होते हैं दो मार्क के टोटल बारह क्वेश्चन होंगे जिसमें से आठ करना होगा, बारह में से आठ करना होगा, वो दो मार्क के होंगे। समझ में आ रहा है? बारह क्वेश्चन में से आठ करना होगा, दो मार्क के सोलह मार्क्स हो जाते हैं। सेक्शन सी की बात करेंगे, सेक्शन सी के अंदर, सेक्शन सी के अंदर बारह क्वेश्चन होंगे जिसमें से आठ करना होगा, जो तीन मार्क के होंगे तो ट्वेंटी फोर मार्क्स के हो जाते हैं। देखो ये बीस मार्क, सोलह और चौबीस, चालीस, बीस, साठ, अब बस अब बीस मार्क रह गया। तो सेक्शन डी होगा आपको, सेक्शन डी बच्चों जिसमें आठ क्वेश्चन दिए होंगे, ओके, लॉन्ग आंसर जिसको हम बोलेंगे, long answers, okay, short answer one, short answer two, इस तरह से ऐसे नेमिंग होती है, उससे मतलब नहीं है। लॉन्ग आंसर जो होंगे भाई आठ होंगे जिसमें से पांच करना होगा, चार मार्क के, पांच चौक बीस मार्क हो जाते हैं। समझिए आठ में से पांच करना है, चार मार्क के। तो यहां पर देखोगे ये बीस मार्क और ये चालीस मार्क, ओके, और ये बीस मार्क, टोटल मिलके अस्सी मार्क का आपका कंपलसरी है। अब यहाँ पर देखो तीन एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, बारह मार्क का एक्स्ट्रा है, यहाँ पर चार ती, चार तिया बारह मार्क, यहाँ एक्स्ट्रा चौबीस मार्क हो गया, यहाँ पे चार दूनी आठ मार्क एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी हैं जिसको आप छोड़ सकते हो। तो इस तरह से आपका पूरा पेपर पैटर्न होता है, मैथ्स का एटी मार्क का होता है। तो यार ये तो हो गया पेपर मैथ्स का जो वेटेज हो गया CHAPTERWISE कि कितना वेटेज है, किस तरह का पेपर पैटर्न है, कैसे करना है। तो देखो बच्चों, एमसीक्यू जो आप सीईटी के लिए कोई तैयारी कर रहा है तो वो उसको बहुत ही यूजफुल होने वाला है 16 मार्क्स ग्रैब करने के लिए। तो बोर्ड के साथ अगर सीईटी की कोई तैयारी कर रहा है तो उसके 16 मार्क्स तो ये पक्के हो गए। उसके साथ साथ ये एक एक मार्क के जो 4 मार्क ये भी, और ये 2 मार्क के क्वेश्चन फटफट, क्योंकि सीईटी में हम 2-2 मार्क के 3-3 मार्क के क्वेश्चन जो है एमसीक्यू के फॉर्म में तैयारी करते हैं। तो ये इस तरह से पेपर पैटर्न है जो मैं यहाँ पर दिखा रहा था। ये वेटेज होता है, 80 मार्क का पेपर होता है, उसमें ऑप्शंस जैसे किसी को जानना है तो भाई देख लो, जैसे कि ये पहले एमसीक्यू में कोई ऑप्शन नहीं है, 8 के 8 एमसीक्यू है, सब करना होगा, कोई भी छोड़ना नहीं है, छोड़े तो मार्क्स गया। 1 मार्क के 4 ही क्वेश्चन होते हैं, एक्स्ट्रा नहीं होते, पूरा करना है। हाँ, 2 मार्क के जो क्वेश्चन होते हैं वो 12 होते हैं, 8 ही करना होता है, 8 दूने 16 मार्क्स। 3 मार्क के क्वेश्चन जो 12 होते हैं जिसमें से 8 करना होता है, 8 इंटू 3 24 मार्क्स। और 4 मार्क के जो क्वेश्चन होते हैं 8 होते हैं जिसमें से 5 ही करना होता है, 5 इंटू 4 20 मार्क्स। तो इस चीज को याद रखना है। अब थोड़ा सा बात करते हैं, क्या सर हम किसी चैप्टर को ऑप्शन में छोड़ सकते हैं? तो हाँ छोड़ सकते हो। मैं तो बोलूंगा कि आप जिसको डिफिकल्ट लग रहा है, जिसने तैयारी नहीं की है, जो अभी शुरू कर रहा है, जिसने पूरा पढ़ा है उसको तो एक बार देख के ही जाना चाहिए भाई, कुछ भी आएगा तो कर सकते हो। 100 में से 100 का टारगेट रखना है। मेरे सारे स्टूडेंट्स 100 में से 100 का टारगेट रखते हैं, इसलिए मैं कभी किसी को स्किप करने नहीं बोलता। बट अभी लास्ट मोमेंट में बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो ढूंढते रहते हैं यहाँ वहाँ कोई इंपॉर्टेंट दे दें। मैंने कई वीडियोज ऐसे भी देखे जिसके अंदर सीधा लिखा होता है कि बस यही पढ़ लो, यहीं से आने वाला है, यही पेपर में छप चुका है, ऐसे भी चीज़ें घूमते रहती है। ऐसा कुछ नहीं होता। मैं आपको बता दूं कि जो पेपर सेटर्स होते हैं बच्चों, जो पेपर सेटर होते हैं उनको भी पता नहीं होता कि उन्होंने जो क्वेश्चन बोर्ड को दिया है वो पेपर बोर्ड में आएगा कि नहीं। जो बोर्ड की कमेटी होती है उस कमेटी के अंदर बहुत सारे जो टीचर्स होते हैं उनको बोला जाता है कि क्वेश्चन सबमिट करो, पेपर सबमिट करो। ऐसे बहुत सारे लोगों से डेटा मंगाया जाता है, उसको ड्राफ्टिंग करके एक पेपर बनता है। वो पेपर सेट करने वालों को भी पता नहीं होता कि पेपर में क्या आएगा। बट बहुत सारे, अ, ऐसे लोग हैं जो आपको कंफर्म गारंटी देके बोलेंगे कि पेपर में यही क्वेश्चन आएगा जो लीक हो गया है, ऐसा हो गया, वैसा कुछ नहीं होता। हाँ, इंपॉर्टेंस के नाम पर कुछ दिया जा सकता है सिमिलर क्वेश्चन। तो आपको किसी भी इस तरह से बहकावे में नहीं आना है। आपको मेरा मानना यह है कि पूरी की पूरी सिलेबस की अच्छे से तैयारी करनी चाहिए। बट कोई ऐसा है जिसने लेट चालू किया, पहले नहीं पढ़ा था, अब रिवीजन करना है बट उसका पहली बार ही पढ़ के नहीं हुआ, तो ऐसे बच्चों के लिए सजेशन है कि आप 2 से 3 चैप्टर जो है ऑप्शन में छोड़ सकते हो। ओके, अब ऑप्शन में छोड़ सकते हो बोले तो क्या, जैसे मैंने यहाँ पर बताया बच्चों कि यहाँ पर।
जिसे बारह क्वेश्चन होते हैं, जिसमें से आठ क्वेश्चन ही करने होंगे, चार आप एक्स्ट्रा जो नहीं आते छोड़ दोगे तो भी चलेगा, आते हैं तो भी आठ ही करना है। यहाँ पर दो मार्क में, सेक्शन सी में जो तीन मार्क है वहां पर भी बारह क्वेश्चन होते हैं, बारह में से करना आठ ही है, चार एक्स्ट्रा क्वेश्चन होंगे। और वैसे ही यहाँ पर भी सेक्शन डी में जो चार मार्क के क्वेश्चन होते हैं आठ होते हैं, करना पांच ही है, तीन एक्स्ट्रा होते हैं। तो अगर आप कोई तीन चैप्टर जो है, मैं बोलूँगा अगर आप कोई दो या तीन चैप्टर छोड़ देते हो, दो या तीन चैप्टर ऑप्शन में छोड़ देते हो और उसमें से यहाँ पर क्वेश्चन आ गया दो मार्क में, आपके तीन क्वेश्चन ऐसे थे जो आपने छोड़ा था उसी में से आ गया, तो बारह में से तीन क्वेश्चन आपने छोड़े थे, नौ क्वेश्चन तो आते होंगे। आपने तीन मार्क का जो क्वेश्चन है बारह आने वाले हैं, उसमें से तीन चैप्टर ऑप्शन में छोड़ा है, तीन क्वेश्चन वैसे आ गए जो उन्हीं चैप्टर के थे, तो आपने वो नहीं किया, तो नौ तो ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आते होंगे, आपको करना आठ ही है। आपने तीन चैप्टर छोड़े थे जिसमें से यहां पर क्वेश्चन आ गए, बट क्वेश्चन तो आठ आए, करना तो पांच ही है, तीन एक्स्ट्रा है, वो तीन नहीं आ रहे, छोड़ के पांच करो। यहां पर आप दो से तीन क्वेश्चन एक्स्ट्रा जो है अगर इन दो तीन चैप्टर में से आते हैं, ध्यान से सुनो, तो आपके लिए यह है कि भाई ऑप्शन अपने पास है इसलिए हम छोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आप समझो पंद्रह चैप्टर में से बारह चैप्टर पढ़ के जा रहे हो और तीन चैप्टर आपने ऑप्शन में छोड़ दिया है, समझ में आ रहा है अगर, तो ये एक बात याद रखनी कि ये बारह चैप्टर बहुत ही अच्छे से तैयार करने होंगे। ये अगर इसमें से क्वेश्चन आ गया तो वो आपको करने आना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, ये तीन चैप्टर तो गए काम से, आपने पढ़ा ही नहीं है, उसके क्वेश्चन तो टच भी नहीं कर पाओगे। और यहाँ पर जो बारह चैप्टर के क्वेश्चन आ रहे हैं बट वो आप कर ही नहीं पा रहे हो, तो क्या होगा, यहाँ के भी क्वेश्चन नहीं सॉल्व होंगे। तो जहां पर हमें यहाँ पर आठ क्वेश्चन करना था, है ना, दो मार्क के आठ, एक तो तीन क्वेश्चन जो पढ़ा ही नहीं था वो तो छुआ ही नहीं, और जो पढ़ा था वो अच्छे से नहीं पढ़ा था, तो गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, तो जो भी पढ़ना अच्छे से पढ़ो। यहाँ पर वही बोलना है कि जो भी चैप्टर करोगे बढ़िया से करना, छोड़ना है तो ठीक है कोई बात नहीं। कोई चैप्टर डिफिकल्ट लगता है तो उसके वन मार्क और टू मार्क के क्वेश्चन तो कम से कम करके जाओ। वन मार्क और टू मार्क के जो क्वेश्चन है वो करके जाओ। कैसे करके जाओगे, अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ। जैसे हमारी वरदान बुक है जो आप लोगों के लिए आई हुई है, तो जैसे कि ये वरदान बुक है, देखो यहाँ पर दिख रही है, ये चैप्टर नंबर टेन इंडेफिनेट इंटीग्रेशन। इस वरदान बुक के अंदर आप अगर एनालिसिस करोगे तो आपको बहुत ही डिटेल में सब पता चलेगा। जैसे कि इस चैप्टर के दो हज़ार बीस इक्कीस से, जैसे मैं बता दूं कि पेपर पैटर्न जो है बदला था दो हज़ार बीस इक्कीस में, ठीक है। तो 2020-21 से क्या हुआ था, वन मार्क के क्वेश्चन इंट्रोड्यूस हो गए, उसके पहले वन मार्क के क्वेश्चन नहीं होते थे। अब देखेंगे 2021 के अंदर वन मार्क का ये क्वेश्चन है, जुलाई 2022 के अंदर वन मार्क है, जुलाई 2023 का वन मार्क है। फिर टू मार्क के क्वेश्चन कैसे आते हैं, मार्च 2023 से जुलाई 2023 तक सारे क्वेश्चन यहाँ पर आपको मिलेंगे कि भाई एमसीक्यू के फॉर्म में क्वेश्चन आते हैं, ये इस तरह से एमसीक्यू के फॉर्म में, यहाँ पर या इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। हर साल में दो दो मार्क के जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो यहाँ पर देखो बहुत ही व्यवस्थित तरीके से अरेंज है। फिर कौन कौन से थियरम या फॉर्मूले जो है वो रिपीट होते हैं, ये सारे दो मार्क के क्वेश्चन है। तीन मार्क के क्वेश्चन कौन कौन से बोर्ड में पूछे जा रहे हैं, कौन से थियरम पूछे जा रहे हैं, देखो ये थियरम कितनी बार रिपीट हो रहा है, you into we rule वाला। तो ये बहुत ही जबरदस्त एनालिसिस करके class twelfth HSC MH board indefinite integration by Dinesh sir, ये वरदान बुक है। तो आपको क्या करना है कि अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो बोर्ड के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उनकी एनालिसिस करो, आपको समझ में आएगा कि कुछ पर्टिकुलर ऐसे थियरम या फॉर्मूलाज होते हैं जो बार बार तीन या चार मार्क में रिपीट होते हैं। जैसे कि मैं इंटीग्रेशन की बात कर रहा हूं, मैंने SHAKTI BATCH में आज ही बताया कि ये जो टाइप के क्वेश्चन है, जो root x square minus a square वाले फॉर्मूले हो गए, या आ, जो root a square minus x square type फॉर्मूले हो गए, या you into we rule वाला जो थियरम हो गया, ये बार बार आता है। तो आप क्या करो कि ये जो वरदान बुक है यहां से वन और टू मार्क के क्वेश्चन मैक्सिमम प्रैक्टिस कर लो। दूसरा, जो चार मार्क या तीन मार्क में जो थियरम्स होते हैं या क्वेश्चंस होते हैं, फॉर्मूलेज के प्रूफ होते हैं, डिफरेंशिएशन में भी बहुत मजेदार है, इंटीग्रेशन में भी ऐसे उतना करके जाओ तो पूरा पूरा का पूरा चैप्टर के पूरे एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं है। समझ में आ रहा है? तो भी आप बहुत अच्छा कर जाओगे। तो ये होता है दिमाग से काम लेना, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी चीज मैंने आप लोग को दे दी है, इसका यूज करो, मजा आएगा। तो बस इतनी सी बात बतानी थी इस वीडियो के अंदर, अच्छे से तैयारी करो। और अब ज्यादा टाइम नहीं है, फरवरी 2021 से आपका exam चालू हो रहा है बोर्ड का, और अब दिसंबर भी खत्म हो गया, जनवरी का मंथ है आपके पास, फरवरी के अंदर प्रैक्टिकल्स हो जाएंगे स्टार्टिंग के वीक में। ओके, स्टार्टिंग वीक में प्रैक्टिकल हो जाएंगे फरवरी में, और जनवरी में भी हो सकता है किसी की प्रीलियम अभी चलती रहे, टाइम मिलने वाला नहीं है। फाइनली आपके पास में 20-25 दिन 30 दिन है, इसको अच्छे से यूटिलाइज कर लो। आपने साल भर में जो भी पढ़ा है उसको फाइनली रिवाइज करना जरूरी है स्मार्ट तरीके से। पूरा बुक करते मत जाओ, पूरा बुक आपने एक बार ऑलरेडी किया हुआ है, अब आपको रिवीजन के तौर पे जाना चाहिए। बोर्ड के एग्जाम पेपर, एग्जाम का जो वेटेज होता है पेपर का, एग्जाम का पेपर पैटर्न होता है, वन मार्क टू मार्क क्वेश्चन कैसे होता है, बोर्ड किस तरह के क्वेश्चन पूछता है, वो सब करना है, ठीक है। अब ये सारी चीजें मैं SHAKTI BATCH में बहुत जबरदस्त तरीके से बता रहा हूँ। हमारा जो है डिफरेंशिएशन खत्म हो गया, लॉजिक खत्म हो गया है, मैट्रिसेस वहां पर चालू होने वाला है, इंटीग्रेशन मेरा चालू हो चुका है SHAKTI BATCH में। तो आप लोग अगर कोई जो है मेरे साथ रिवीजन करना चाहते हैं बहुत जबरदस्त तरीके से, तो SHAKTI BATCH ज्वाइन कर सकते हैं। थ्री हंड्रेड एंड थर्टी थ्री रुपीज़ के अंदर पूरा का पूरा मैथ्स पूरे 40 से 50 दिन का फाइनल रिवीजन तक आपको देने वाले, बहुत बेहतरीन तरीके से हो रहा है। तो ज्वाइन कर लो, जो चैप्टर हो गए वो रिकॉर्डेड मिल जाएंगे, बाकी लाइव मिल जाएंगे। और जिसको बहुत अच्छा कंटेंट चाहिए, वरदान बुक मैंने लॉन्च कर रखी है। वरदान बुक में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों है, पीछे हमने वीडियो दिया था, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे, दे दिया है। किसी को अगर चाहिए तो वन फिफ्टी रुपीज़ के अंदर आपके घर पे पहुंच जाएगी तीनों सब्जेक्ट की बुक। ओके, तो बहुत अच्छे से आपका रिवीजन होगा। फिर लालच मत करो, छोटी छोटी चीजें हैं, ये बहुत मायने रखती है। आपने लाखों रुपए कोचिंग क्लास में यहाँ वहाँ लगाए होंगे, थोड़ी से अमाउंट के लिए आप यार थोड़ा सा आलसी मत हो जाना। ओके, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक है वरदान का, SHAKTI BATCH का, और जो भी ये चीजें मैंने बताई है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलो बाय एवरीवन, टेक केयर, मिलते हैं अगले इसी तरह के वीडियो में।